जोनियों में से निकल के हम आये हैं, तब ये मनुष्य का शरीर मिला है, हो सकता है ये दो-चार बार मिल गया हो, रिफाइंड होते होते हम थोड़े अच्छे मनुष्य बन गए हैं, या फिर बिगड गए हैं, लेकिन ये वैग्यानिक भी बोलते हैं, कि ये मनुष्य कभी जैली फिस्स से प्रारंब हुआ है, जैली फिस्स जो पंपिंग करते हैं, अपना हार्ट जैस पंपिंग करता है, बोलता है यह मनिश दो आए से शुरू हुआ है यह मनिश की फाउंडेशन जैली फिस्सते है अनुभावी वेग्यानिक बोलते हैं यह शास्तर तो पहले से भोलते हैं कि बड़े भाग से मिला है मनिश का शुरी में तरह-तरह की यौनियों में हम बढ़के हैं और आप ये नहीं समझना कि ये जो मरमर के जो जा रहे हैं ये सभी वापिस मनुष्टी बन जाएंगे नहीं कोई जानवर बन रहा है जाकर के अपने कर्मों के अंसार वापिस गिर जाते हैं जानवरों में फिर ये चक्कर लगाते हैं इदर उदर जानवरों को होश नहीं है, इतनी बुद्धी नहीं है, उनकी पास सोचनी की शक्ती नहीं है, तो इसलिए वो जानवर के यौनियों में इदर उदर लुड़क पुड़क होते डोलते हैं, कभी भेडिया बनते हैं वोल्फ, कभी सिंग बन जाते हैं, बड़ी मांस खाने की सिंग बन जाओ, खूब खाना, एक एक दिन में 40-40 किलो, 40 किलो मांस एक बार में सिंग खा लेता है, चाहे हो दूसरे दिन नहीं खाया है, लिए एक बार में उखा लेता है, 40 किलो, खूब खाना, अभी अभ्यास किया ना, कर रहा है समाज, जहां भी जाओगे, हातों में मांस, अंडे, मांस, मुर्गे, मचे, सूर, गाय, बीफ, हर एक दुकानों पर, बड़े-बड़े इस्टोर हैं, यहां न्यूवार्क में देखता हूँ, वहां जाहिए कभी Saturday, Sunday को, बड़े-बड़ इस्टोर्स पर जहां पर यह चीजे अवेलेबल हैं, हर एक आदमी ऐसा इसका मांस है, क्या खारणे, फिर चीलों में, कवों में और मनुष में क्या बेद रह गया, वो भी मांस के उपरी नजर रखते हैं, मनुष ने, समाज ने भी मांस के उपरी अपनी नजर ठिका दिये और सब जगे से ध्यान अटा दिया, कि मांस काओ, अच्छा-चा कुकिंग करो, और शराप पीओ, मस्तरो, फिर तोड़ा गदा बोश तो डोलां पड़ेगा, नौकरी योकरी तो करनी पड़ेगी, काम तो करना पड़ेगा, दफ्तर तो खोलना पड़ेगा, लिएन ये काम म बच्छू को, और वो सुआद के लिए ही एक गुलाम बना रहता है जिंदी वर, इसी स्वाद को पुरा करने के लिए, और वो तरह तरह के जھूट वोलेगा, पाप करेगा, बे इमानी करेगा, दोका देगा, बेमन श्ता सा देगा, इसी काम के लिए, खाना, पीना, सोना, बै में तुन निद्रा आहार, शास्त्र कहते हैं कि ये प्रतेक जीव में भी होता है, बै में तुन निद्रा और आहार भोजन, लिन मनुष्य को भगवान ने इतनी हायस्त सोचने की शक्ति दिये कि कम से कम अपना आहार तो शुद करके खाए, और इसे तरक्य है, आहार शुद्धी सत्व शुद्धो, सत्व शुद्धी दुरुश्मर्ती, इस्मर्ती लब्दे सर्व गरंतिन, सारे ब्रह्म के गाठ ने खुल जाती है, शुद्ध आहार जिसका होता है, ब्रह्म निवारन हो जाते हैं उसकी जीवन में, वो इस पस्ट द देखने लगता है, कि बुरा क्या है और भला क्या है, केवल आहार शुद्ध करने से, और समाद चूक जाता है इन बातों से, शास्त्रों में सरद्धा नहीं, भगवान गुनाकारते हैं, और भोग विलाशों के लिए कुछ भी करते हैं, तो फिर अंदकार में जीवन हो जाता है, नहीं, यूटर ले लेना चाहिए समाज को, दिशा परिवर्तन कर देनी चाहिए, तब सुख संब्रिद्धी हाथ में लगेगी, उससे पहले नहीं, आहार के अंदर सारी सीक्रेट्स हैं, यह पंचकोसी यात्रा है आहार की, पंचक तो कहते हैं, अन से ही, अन के माध्यम से ही, और यह आत्मा एक दूसरे माता पिता के गर्बस्त में चली आती है, सत्त है, आहार फाउंडेशन है, कैसे जीवन होगा आपका आहार की बिना, यह तो फाउंडेशन है, संसार का आहार, यह फाउंडेशन की बात की जा रही है, उससाब से आपका जीवन चलेगा, लिए उनुट फाउंडिशन में भी आप करेक्शन कर सकते हैं, फाउंडिशन आपने चाहे गलत किया हो, लेकिन आप सुधार कर सकते हैं, यूटर्न ले सकते हैं, चाहे माता पिताओं कि मैं आद दिम से गलत फाउंडिशन हो गया, या समाज, सोसाइटी के कारण से कुछ गलत मार्ग में भटक गए लेकिन कोई संतों के शब्दों पे विश्वास हो, सरदा हो या शास्त्रों में सरदा हो तो आप ये गलत मार्ग को छोड़ दीजिए ये दुख का कारण बनेगा और सत मार्ग पर आ जाईए आपके जीवन के रत को सत पत पर लाईए तभी आपको सुख मिलेगा तभी आपकी आयू लंबी होगी आयू सत बुद्धी डवलप होगी आयू सत बलारोग्या सुख प्रीती विवर्दना इनमें बुर्दी होगी विवर्दना मींस बुर्दी होना विकास होना आपकी बुद्धी का विकास होगा आयू का विकास होगा स्वास्त का विकास होगा प्रीती का विकास होगा प्रीती के फूल लगेंगे आपके बगीचे में इर्दयरूपी बगीचे में प्रेम के जरने फूटेंगे जबापका आर शुद्ध होगा प्रेम मई होगा, प्रेम से पकाया होगा इमानदारी से कमाया होगा, शाकाहारी होगा और प्रभु को और अर्पन किया होगा कि आओ मेरे प्रभु, आपने मुझे सब कुछ दिया, निहाल कर दिया सुन्दर नेतर दिये, बुद्ध दिये, और शुद्ध भोजन दिया सुन्दर गहूं, बास्मुति, राई, सुन्दर दाल, सबजिया, चटपड़, सब कुछ है कोई कमी नहीं, रश युक्त हैं, घी, दूद मलाई, दही, दही कितनी अच्छी, अम्रित हैं, दही, दूद, घी, गहूं, चावल, सबजिया, फ्रूट, ड्राइफ फ्रूट, नाना प्रकार के भिंजन, शाकाहारी के अंदर, शाकाहार भोजन में हैं, उनको ग्रेण कीजिये, ये आपकी सबसे स्रेष्ट बुद्धी का सूचक है, कि आप बुद्धी मान हैं, you are a wise man, you become a vegetarian person, over one, ये गीता हमें प्रेणा देते हैं समाज को, आयू सत्व भला रुग्य सुख प्रीती विवर्दना, रश्याह इसनिकदाह, इस्थिरा, हिर्द्या, आहारा सात्विक प्रिया, तो सात्विक नहीं हो आज, तो बन जाओगे, लिन बनोगे तो आहार के माध्यम से ही, सात्विक हो, वो भी आहार के माध्यम से ही, आप सात्विक इस तर पर आये हैं, और तो कोई जरिया नहीं है आपकी पंचकोशी यात्रा अन है आपका शरीर अन है प्रानवायू अन है मनों में कोश है अन से ही मनों में कोश है ज्ञान में कोश है विज्ञान में कोश है और उसके परे आप आत्मा है सच्चिदानंद तो अपने जो परकोटे हैं पांच जिनको पंच कोस कहा है इन परकोटों को सतोगुणी बनाएं शुद्ध बनाएं आपका शरीर सतोगुण में रहना चाहिए आपका बलड सीमन सतोगुण होना चाहिए आपकी प्रानवायू सतोगुण चलनी चाहिए सतोगुण में शुद् होते हैं। Wha आपका मन बद्धी एहंकर चित्त के विचार यह सब सत्वगून 메ंनी चाहिए तो यह तब कौनमें सबस्ती को भी रजगूनी आहार डूबो देता है सत्वगूनी मना देता है में होने चाहिए तो यह तब कोंगे सतोगुण में जब आहार सतोगुणी करेंगे सतोगुणी व्यक्ति को भी रजोगुणी आहार डुबो देता है सतोगुणी बना देता है